सतना के रामपूर बगिलान में चोरों का आतंक बढ़ता जा रहा है घर में अकेले रह रह रही व्रद्ध मधिला के घर में चोरी के इरादे से घुसे चोरो ने महीला को घाल कर दिया वहीं पिरित महिला ने आरोप लगाया है कि चार दिन बीज जाने के बाद भी पुलिस चोरो को पकड़ने में नाकाम्याब रही है पुलिस ने अब तक कोई जान शुरू नहीं की है सतना का रामपुर बगेलान अब चोरो का अड़ा बनता जा रहा है आए दिन कोई न कोई घटना यहां के रहवासियों के लिए परिशारी का सबब बनती जा रही है 65 साल की व्रद महिला आशा तेवारी के उपर चोरो ने चोरी के दौरान प्राढगा तक हमला कर दिया कहटना रामपुर बगेलान थानांतरगत वौट क्रमांग 13 की है जहां महिला घर में अकेली रहती है जिसकी जानकारी चोरो को थी चोरी की इरादे से घर में खुसे चोरो ने रोकने पर महिला पर हमला कर दिया जिससे बहाए खायल हो गई वही महिला ने पुलिस पर कोई भी कारवाईद ना करने का अरोप लगाया है महिला ने कहा चार दिन पीचाने के बाद भी पुलिस ने चांच शुरू नहीं की उन्होंने स्थानिय विधायक से भी इसके लिए गुहार लगाई है करो अथे शोबे में उसको मारी मुआल चुड़ाया उसको मुझा लिए मुझे मुझन करना नहीं आया कि मेरे खोन पूर abonn false of NASA Perm पूलीस प्राइब करने लिए पर पूलीस पहुंच गई यह कि इतना चोटील होगा जब मैं आया तो जब खून देखा तो भी और शौक्ट यार ऐसी घटना वे रामपूर घट सकती हैं अब अब पूलीस प्रासना के सहारे अपनी मां को छोट रखा लेकिन वह बगत जो कि यह प्रासना सजाग है कि चोट को खाडम करेगा वो नहीं कहीं दिखा मेरे को इना सब्सक्राइब करेगा जिए आविपर्श निवीड़ एमका करेटी रेखा लेकिन अव्याबनाट टेढम एपक्तृाइब स्विए ट्रॉबश्य जूक्ट जानिधा प्राइब सिन अधिया क्या फ्राइब हैं परिश्या व्याफिश ट्रॉट्र सब्सक्राइब करेट्पाट अब्सक्त लॉश् आप देख रहे हैं दखल न्यूज